पीसांगन में पुलिस ने पांच को तो एसडीआरएफ ने छह को किया रैस्क्यू। उपखंड मुख्यालय पीसांगन समेत देहात में गत दो अगस्त से हो रही बम्पर अतिवृष्टि की बदौलत सोमवार को बाढ़ में पानी में फंसे 11 लोगों में से पांच को पुलिस ने तो छह लोगों को एसडीआरएफ ने पानी से सुरक्षित बाहर निकलते हुए रैस्क्यू किया। थानाधिकारी विक्रम सेवावत के मुताबिक कालेसरा में आंधी देवी अपने परिवार के चार लोगों के साथ गावाई नाड़ी के बहाव क्षेत्र में बने मकान में फंस गई, जिनको प्रधान दिनेश नायक की सूचना पर उन्होंने व आसूचना अधिकारी रामाकिशन भांबू, शोभाराम जाखड़, सावराराम फड़ोदा व धर्मा सिंह रावत ने मौके पर पहुंचकर रात ग्यारह बजकर तीस मिनट बजे बहाव क्षेत्र से सुरक्षित बाहर निकाला। वहीं इसी दौरान पीसांगन के फतेहपुरा रोड स्थित रामद्वारा के पास बीट अधिकारी राजेंद्र थाकण की मौजूदगी एवं एसडीआरएफ टीम प्रभारी हेड कांस्टेबल राजेश कुमार के नेतृत्व में कांस्टेबल शिवराज, रामजीवन, रामचरण, पवन कुमार, रामनिवास ढाका, सुनीता, रामदेव, हंसराज, हनुमानराम व विजेंद्र कुमार ने बाढ़ के पानी के तेज बहाव में फंसे ढाई वर्षीय मासूम समेत छह लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित बाहर निकाला। उपखंड मुख्यालय पीसांगन समेत देहात में पनपे बाढ़ के हालातों के मद्देनजर उपखंड अधिकारी रामकुमार टाड़ा, तहसीलदार रामकिशोर जांगिड़, विकास अधिकारी सोहनलाल डारा समेत शासन प्रशासन मोर्चा संभाले हुए हैं।